यहाँ पर मैं आपको आज बताऊंगी कि अगर आपके घर में किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिव ऊर्जा है, किसी भी प्रकार की कोई नज़र लगी हुई है, तो आप लोगों को क्या उपाय करने चाहिए। नज़र लगने और उतारने के बारे में लगभग सभी लोगों ने सुन रखा होगा। हमने भी अक्सर बचपन में देखा है कि जब हम बीमार पड़ जाते थे या हमें भूख नहीं लगती थी तो हमारी दादी, नानी, माँ हमारी नज़र उतारा करती थी। नज़र उतारने के कई तरीके भारत में माने जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर नज़र होती क्या है और क्यों और कैसे लगती है? तो इसके बारे में पहले जान लेते हैं, उसके बाद में उपाय की बात करेंगे। देखिए, जब कोई व्यक्ति तरक्की करता है, उसके जीवन में खुशहाली आती है, उसके साथ खूब पैसा आता है, उसका बिजनेस अच्छा चलता है। इसी तरह की कोई भी खुशनुमा बात जब किसी व्यक्ति के साथ उसके जीवन में होती है तो उससे द्वेष रखने वाले, उससे जलने वाले लोग भी अपने मन में उसके लिए बुरे विचार लाते हैं। वो मन ही मन सोचते हैं कि सामने वाला व्यक्ति कितनी तरक्की कर रहा है और मेरी तरक्की नहीं हो रही। इस तरह द्वेष रखने वाला व्यक्ति तरक्की करने वाले के प्रति बुरा बुरा सोचता है। इससे उसके मन मस्तिष्क में भयानक और भयंकर नकारात्मक ऊर्जा निकलने लगती है, जो सीधे खुशहाल व्यक्ति को प्रभावित करती है। ये सब बेहद सामान्य सी प्रक्रिया है। ऐसे देखने में हमें महसूस नहीं होता कि हमारे लिए कोई नेगेटिव थॉट रखता है या हम पर किसी चीज़ का असर होता है, परंतु जो कमज़ोर हृदय वाले व्यक्ति होते हैं उन पर इसका बेहद जल्दी असर होता है और इस तरह से इस बुरी नज़र का असर सामने वाले व्यक्ति पर लगता है और संभव है कि उसकी तरक्की में बाधा आने लगती है, उसके पास धन का आगमन कम होने लगता है, उसके जीवन से खुशियां सिमटने लगती हैं। ये सब किसी नज़र दोष के कारण ही हो सकता है। देखिए, नज़र दोष को दूर करने के बहुत सारे उपाय हैं। इसमें सबसे कारगर उपाय है अपने मन को स्थिर करना, अपने मन को स्ट्रांग करना। परंतु ये कहना बहुत ही सरल है, इसको करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा। कुछ कमज़ोर हृदय वाले जो लोग हैं उनके लिए तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होगा। तो जो कमज़ोर लोग हैं उनके लिए छोटे-छोटे कुछ उपाय होते हैं, अगर वो इन उपायों को करते हैं तो उनको ज़रूर रिलीफ मिलता है। तो आप भी इन उपायों को करके देख सकते हैं। आप लोगों को भी ज़रूर इसके साथ नज़र दोष में कुछ ना कुछ रिलीफ ज़रूर मिलेगा। तो चलिए मैं आज आपको बताती हूँ फिटकरी का एक ऐसा उपाय जिसको करने से आप लोगों को ज़रूर रिलीफ महसूस होगा और रिलीफ ही नहीं, आपको काफ़ी अच्छा महसूस होगा। फिटकरी का नाम तो आप सब लोगों ने सुना होगा, घर पर बहुत लोग फिटकरी का इस्तेमाल भी करते हैं। तो चलिए फिटकरी के उपायों के बारे में ही आज जानते हैं। अगर बच्चे को नींद में डर लगता है या बच्चे सो नहीं पाते अच्छे तरीके से, तो ऐसे में आप लोगों ने क्या करना है, मंगलवार या रविवार के दिन फिटकरी का एक टुकड़ा बच्चे के सिरहाने रख दें और रात में बच्चे को सोते हुए ऐसा अगर आप करते हैं तो कभी भी बुरे सपने नहीं आएंगे और ना ही बच्चा डर कर कभी उठेगा। ऐसा करने से आपको और आपके बच्चे को बहुत रिलीफ महसूस होगा। कई पेरेंट्स हमेशा परेशान रहते हैं कि बच्चा डरता बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में ये उपाय किया जा सकता है। और उसके बाद सुबह उठकर उस फिटकरी को आप कहीं भी बाहर अपने घर घर में ना करें, घर से बाहर आप कहीं भी उसे वीराने में गिरा दें या फिर आप उसे पानी में बहा सकते हैं। कई बार देखा गया है कि परिवार में झगड़े बहुत ज़्यादा होने लगते हैं, ऐसा भी किसी बुरी नज़र की वजह से हो सकता है। कई बार ऐसा भी होता है कि कोई व्यक्ति आपकी खुशियों को देखकर आपसे जेलस होते हैं और जिसकी वजह से परिवार में झगड़े बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और धीरे-धीरे ये झगड़े और भी बड़ा रूप ले लेते हैं, जिसकी वजह से आप लोगों को उपाय ज़रूर करना चाहिए। ऐसा अगर होता है तो आप लोग क्या करें, एक लोटा पानी लें और उसमें फिटकरी डाल लें। अब इस फिटकरी वाले पानी को परिवार का जो भी मुखिया है, जो भी मुख्य व्यक्ति है, वो अपने पलंग के नीचे इस लोटे को रख ले। अगर पलंग के नीचे जगह नहीं है तो आप अपने साइड पर भी उसे रख सकते हैं। और सुबह उठकर अपना कोई भी इष्ट जिसे आप मानते हैं, उनका कोई मंत्र है, कोई उनका नाम है, उसे लेकर वो पानी आप पीपल पर चढ़ा दें। ऐसा करने से कुछ दिनों में ही आपको ये कलह जो है आपके घर में चल रहे, झगड़े चल रहे हैं, वो सब दूर हो जाएंगे और घर में शांति होने लगेगी। अगर झगड़े बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं तो ऐसा आप 43 दिन करें। ये उपाय जो है 43 दिन करने के बाद अवश्य ही आपके घर से झगड़े दूर हो जाएंगे। जिनके घर में रोज़ाना झगड़े नहीं हो रहे, कभी-कभी हो रहे हैं, वो इस उपाय को कभी-कभी भी कर सकते हैं, परंतु 43 दिन करने के बाद तो आपको काफ़ी रिलीफ महसूस होगा। तो इस प्रकार से इन छोटे-छोटे उपायों को करके आप अपने घर से नेगेटिव एनर्जी को दूर कर सकते हैं। किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हो, चाहे वो झगड़ों की फॉर्म में हो, चाहे वो बच्चों के डर की फॉर्म में हो, चाहे वो आपकी आर्थिक उन्नति में बाधा ही डाल रही हो, आप इन छोटे-छोटे उपायों को करके उनसे रिलीफ पा सकते हैं। तो इस प्रकार से आज हमने यहाँ पर फिटकरी के उपायों की बात की है। आने वाली वीडियोस में हम और भी ऐसे उपायों की बात करेंगे जो आपकी नेगेटिव एनर्जी को आपके घर से बिल्कुल दूर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप भी इस उपाय को करके देखें, आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगेगा। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इसके साथ साथ आप नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके।